हेलो वेलकम इने के स्टड़ी 1024 मैं हूँ अरुन कुमार याद हो और यह है सेकिंड पार्ट चैप्टर वन क्लास 12 का जिसमें हम सीखने वाले हैं रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव रिलेशन्स क्या होती हैं इसके अलावा हम इन पे बेस्ट कुछ एक्जाम पास एक रिलेशन है आर जो कि set A के अंदर डिफाइंड है इन set A का मतलब मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ इन set a का मतलब होता है जो relation है वो from set a to set a में defined है ठीक है तो देखें कोई भी relation ऐसी reflexive तब होगी जब हर एक element a अगर set a से बिलोंग करता है उसके लिए a, a relation में होना चीए मतलब जैसे माल लिजिए 5 जो है वो एक element है a का मतलब 5 a को बिलोंग करता है अगर तो 5,5 होना चीए relation के अंदर इस तरह से अगर 6 बिलोंग करता है a को तो 6,6 बिलोंग करना चीए relation में ठीक है इस तरह से जितने भी element है सबके साथ यह condition अगर है तो हम बोलेंगे कि वो relation reflexive relation है ठीक है अभी example करेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा अब बात करते हैं symmetric relation की देखिए अगर हमारे पास a1,a2 बिलोंग करता है relation में मतलब यह relation का इक हिस्सा है तो इसके लिए a2,a1 भी relation में होना चाहिए मतलब यहाँ पर देखिए क्या हुआ है a1 पहले लिखा है a2 बाद में लिखा है अगर ऐसा है तो इसका उल्टा यानि कि a2 पहले और a1 बाद में भी relation में होना चाहिए for all a1,a2 बिलोंग to set a मतलब जितने भी element ऐसे हैं उन सब के लिए ऐसा होना चाहिए ठीक है और जो ट्रांजिट्यू की बात अगर हम करें तो ट्रांजिट्यू तब होती है relation जब हमारे पास कुछ ऐसा हो जैसे यहाँ पर देखिए a1,a2 relation को बिलोंग करते है and a2,a3 भी relation को बिलोंग करते हैं इन दोनों में खास बात क्या है देखिए इसका last जो element है वो a2 है और इसका सुरू वाला element a2 है ठीक है तो मतलब यह दोनों इसमें same है अगर ऐसा है तो जो इसमें same नहीं है देखिए इसमें अलग क्या है a1 इसमें अलग क्या है a3 तो a1 और a3 भी relation में बिलोंग करना चाहिए अगर ऐसा है तो मतलब यह हमें given होगा और हमें search करना होगा क्या ऐसा है अगर यह होने से यह भी होता है तो हम बोलते हैं कि वो जो relation है वो transitive relation है ठीक है जहां पर a1, a2 and a3 set a में बिलोंग करेंगे ठीक है आप देखिए example करते हैं आपको ज़्यादा clear हो जाएगा कि मैं कहना के चाहता हूँ जो ncrt का example 2 है यह बहुत ही बढ़िया example है इस बात को समझने के लिए कि एक reflexive symmetric and transitive relation क्या होती है ठीक है इस question में हमसे बोला गया है कि जो एक question है हमारा इसको equivalence relation proof करो equivalence क्या होता है देखिए ऐसी relation जो reflexive भी हो symmetric भी हो and transitive भी हो उसको हम बोलते हैं कि वो relation equivalence relation है ठीक है अब मैं आपको questions में जाता हूँ क्या है इसमें हमसे बोला गया है जो T है T एक set है all triangles का in a plane ठीक है with R a relation in T मतलब जो T है वो set है सारे की सारे triangles का एक plane में और R एक relation है जो कि set T में defined है in set T का मतलब आपको समझ में आगया होगा कि जो relation है T से T में ही defined है from T to T अब इसके आगे हमसे बोला गया है कि जो relation की definition हमें बताई गई है वो यह है कि relation की definition है T1, T2 इसमें आते हैं जहांपर जो T1 होगा वो congruent होना चीए T2 के ठीक है और जैसा कि हमें so करना equivalence lesson में आपको बताई चुका हूँ तो इसको हम कैसे करेंगे देखिए सबसे बहुते बात करते हैं reflexive है की नहीं reflexive होने के लिए क्या था कोई भी element अगर set में belong करता है तो relation में A को मा A होना चाहिए मतलब वो दो बार तो यहाँ पर जो set है वो हमारा A था इस definition में लेकिन यहाँ जो set है वो T है तो अगर हम माल लिजे कोई भी triangle ले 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 TN ठीक है माल लेते हैं कोई भी triangle TN जो है वो belong करता है set T से ठीक है तो जाहिर सी बात है हर एक triangle खुद के congruent तो हो गई ठीक है जो भी है TN N का मतलब कुछ भी हो सकते है आप एंगी जग आप 1 रख लो तो T1 की बात कर रहे है N की जआँ 2 रख लो तो T2 की बात कर रहे है तो TN मतलब कुछ भी हो सकता है तो हर triangle अपने congruent तो हो गई जैसे ही triangle अपने congruent हुआ तो relation की definition ही यही है कि जो T1 है वो t2 के congruent होना चाहिए था तो हम कहा सकते हैं कि जो tn, tn होगा ठीक है वो belong करेगा relation के ठीक है क्योंकि यह दोनों आपस में congruent है तो इस relation में आएंगे तो हर triangle अपने ही congruent होता है तो यानि यह relation में आएगा तो हम कहा सकते हैं कि यहाँ पर tn, tn belong करता है relation में for all tn belongs to set t ठीक है तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हो गया कि जो relation है हमारी यह relation जो है वो क्या है वो reflex हुए ठीक है अब बात करते हैं जो second था हमारा symmetric relation ठीक है अब इसमें मैंने क्या कहा था कि यह अगर है तो हम इसके बारे में सोचेंगे तो मतलब यहाँ पर हम माल लेंगे कि अगर माल लिजे कोई भी दो triangle ठीक है माल लिजे t1, t2 है ठीक है if करके लिखेंगे मिजे अगर अगर t1, t2 है जो कि relation में belong करते हैं तो जाहिर सी बात है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब है कि जो t1 है वो congruent रहा होगा t2 के तभी तो relation में belong करेगा तो अगर t1, t2 के congruent है तो इसका मतलब यह भी तो होगा कि जो t2 होगा वो congruent होगा t1 के ठीक है और जैसे ही हो गया तो इसका मतलब हमें मिल जाएगा यह imply करेगा कि जो t2 होगा t1 होगा वो भी belong करेगा relation में for all t1, t2 belongs to set t ठीक है यानि जो triangle का set है उसी के अंदर से हमने यह लिये थे मैं एक बार बता जाता हूँ कि अगर हमें यह given है कि t1, t2 relation में है तो इसका मतलब है यह तभी relation में होगे जब t1, t2 के congruent होगा और अगर यह congruent है ठीक है तो हम कह सकते हैं कि अगर t1, t2 के congruent है तो t2 भी t1 के congruent होगा order को फरक नहीं पड़ता ठीक है तो अगर ऐसा है तो यह भी relation में belong करेगा तो यहाँ पर हो गया ठीक है कि t1, t2 relation में belong करता है तो t2, t1 भी relation में belong करता है तो इससे हमें क्या पता लगा, इससे हमें पता लगा, कि जो relation है, relation is symmetric, ठीक है, अब बात करते हैं ज़रा transitivity, ठीक है, transitivity में मैंने आपको बताया था, कि transitive relation तब होता है, जब A1, A2 relation में हो, यह A2 पे खताम हो रहा है, तो यह A2, A3 भी relation में हो, तो यह शुरू का और इसके last, ठीक है, यह यह A1 और A3 भी relation में होना चाहिए, तो देखिए, अगर मान लिजिए, हमारे पास, T1 और T2 relation में बिलोंग करते हैं, ठीक है, and T2, यह 2 से खतम हो है, यह 2 से चालो होगा, T2 और T3 भी relation में बिलोंग करते हैं, तो पक्ती बात है, कि जो T1 होगा, ठीक है, और जो T होगा, वोब्य relation में बिलोंग करेंगे, क्यों करेंगे, दیکھ unscrew, अगर यह relation में बिलोंग करते हैं, तो इसका मतलब है, T1 रोग Kubernetes है, और अगर यह relation में बिलोंग करते है, तो यहाई है, तो जाहिर से बात है, कि अगर यह इसके congruent है और यह इसके congruent है तो यह भी आपस में congruent होंगे ही तो इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो माल लिजी यह है triangle T1 और यह है triangle T2 और यह है triangle T3 अगर T1 जो है वो T2 के congruent है ठीक है और T2 जो है वो T3 के congruent है तो जाहिर भी है और मैंने भी आपको बताया था कि एक ऐसी relation जो reflexive भी हो symmetric भी हो और transitive भी हो वो क्या हो जाती है वो हो जाती है equivalence relation तो हम कह सकते हैं कि जो relation है equivalence relation है तो आप यहाँ पे लिख लेना the relation is equivalence relation तो अब एक और example लेते हैं जो हमें समझने में मदद करेगा कि reflexive symmetric and transitive क्या होता है ठीक है एक और example लेते हैं अब देखिए example number 3 NCRD का ठीक है इसमें क्या है इसमें जो L है वो set है of all lines in a plane ठीक है और जो हमारे relation है वो set L में ही defined है और relation की definition है relation में L1, L2 आता है अगर L1 perpendicular है L2 के तो और हमें दिखाना है कि जो relation है वो symmetric तो है लेकिन ना ही यह reflexive है और ना ही transitive है तो इसको हम कैसे करेंगे सबसे पहले बात करते है reflexive की ठीक है तो हम सीधा सीधा लिख सकते हैं कि जो relation है relation is not reflexive ठीक है क्यों as जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं ठीक है तो L1 जो है यह L1 के ही perpendicular तो नहीं हो सकती कोई भी line खुद के perpendicular नहीं हो सकती ठीक है तो अगर यहाँ पर L1 के perpendicular नहीं है तो मतलब L1, L1 जो होगा वो belong भी नहीं करेगा relation में और अगर यह belong नहीं करता है तो हम कह सकते हैं कि जो relation है वो reflexive नहीं होगी क्योंकि relation को reflexive होने के लिए अगर कोई भी element L1 जो था वो set L से belong करता है ठीक है तो यह होना चाहिए था जबकि यह ऐसा नहीं है तो हम कह सकते हैं कि यह reflexive नहीं है दूसरी बात करते हैं symmetric होने की ठीक है देखिए symmetric में क्या था फिर से A1, A2 अगर है तो A2, A1 होना चाहिए मतलब यह है तब हम यह prove करेंगे तो हम यह assume करेंगे कि यह है और फिर दिखाएंगे कि ऐसा होगा या नहीं होगा ठीक है तो देखिए यहां पर if L1, L2 belong करता है relation में ठीक है for all L1, L2 belong to set L ठीक है तो अगर यह ऐसा है तो इसका मतलब क्या होगा कि L1 जो है वो L2 के perpendicular रहा होगा ठीक है तब ही तो यह belong करता है relation में तो इसका मतलब simple सा होगया कि L1 जो है वो perpendicular है L2 के तो अगर L1, L2 के perpendicular है तो यह imply करता है कि जो L2 होगा वो perpendicular होगा L1 के ठीक है जैसे यहाँ पे line L1 है और यहाँ में एक और line खेच देता हूँ L2 और इनके भीच का angle है 90 degree मतलब जो L1 है वो L2 के perpendicular है यह capital L है ठीक है जो L1 है वो L2 के perpendicular तो जहिर सी बात है जो L2 होगा वो L1 के भी perpendicular होगा तो अगर यह हुआ तो इसका मतलब है कि जो L2 है कोमा जो L1 है वो relation में बिलोंग करते है ठीक है तो यहाँ पर देखिए L1 कोमा L2 relation में था यह imply करता है कि L2 और L1 भी relation में है इसका मतलब है कि जो relation है relation is symmetric ठीक है तो यह हो गया relation symmetric है तीसरी चीज़ हमें प्रूफ करनी थी कि यह reflexive भी sorry transitive भी नहीं है ठीक है तो transitive नहीं है यह हम कैसे proof करेंगे देखिए transitive के लिए फिर से A1 A2 relation में होने चाहिए A2 A3 भी relation में होना चाहिए तो हम दिखाएंगे कि A1 और A3 relation में नहीं है अगर यह नहीं होंगे तब हम proof कर पाएंगे कि वो transitive नहीं है तो यहाँ पर देखिए if line 1, line 2 belongs to relation तो इसका मतलब simple सा क्या हो गया कि जो L1 है वो perpendicular रहा होगा L2 के and दूसरी condition यह L2 पे खतम हो रहा है तो L2 से शुरू होगा L2, L3 belongs to relation तो इसका मतलब है कि जो L2 है वो perpendicular है L3 क ठीक है अगर यह है तो इसका मतलब क्या है मैं आपको diagram से समझाता हूँ यह हमारी line 1 ठीक है यह perpendicular है यहाँ पर खीच देते हैं line 2 और L1, L2 के perpendicular है और L2 जो है वो L3 के perpendicular है ठीक है जो L2 है माल लेते हैं एक तीसरी line जो L3 के perpendicular है तो L3 कुछ ऐसा आएगा तब ही तो इनके L2 के perpendicular है L2 L3 के perpendicular है लेकिन L3 और L1 तो आपस में perpendicular नहीं है बलकि parallel है ठीक है तो हम कह सकते हैं अगर ऐसी condition है तो यह imply करती है कि जो L1 होगा वो parallel हो जाएगा L3 के ना कि perpendicular ठीक है तो हम लिख देंगे कि L1 और L3 जो है वो relation में बिलोंग नहीं करते हैं क्योंकि perpendicular होने चीज़ ह लेकिन वो parallel हो गए है ठीक है तो जो relation है वो क्या है वो not transitive है ठीक है तो यह दो example काफी आपको समझने के लिए बाकि हम जब exercise करेंगे तो आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा तो इस वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी है आपको यह concept समझ करें मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए good bye